हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। बिना कोई दवाई, बिना कोई केमिकल यूज़ किए हुए ही आप अपने घर से सारे चूहे को भगा सकते हैं। सिर्फ चूहे नहीं है फ्रेंड, हमारे घर में अगर चींटियाँ हो जाए, कई बार खाने में जो शक्कर रख देते हैं, शक्कर में चींटियाँ, कॉकरोच वगैरह इतना ज़्यादा हो जाता है क्या हम दवाई खरीद कर लेकर आते हैं, लेकिन घरेलू चीज़ों से ही आप सारे चूहे, छिपकली या कॉकरोच, मक्खी से छुटकारा पा सकते हैं। सिर्फ मक्खी नहीं है फ्रेंड, मच्छर से भी आपको छुटकारा मिलेगा। और ये जो घरेलू नुस्खा है ना, ये आपका शरीर में कोई भी हानि नहीं पहुंचाएगा। हम जो केमिकल वाला दवा यूज़ करते हैं ना, कई बार देखा जाता है उस दवाई के कारण हमारे घर में जो छोटे बच्चे हैं, बुजुर्ग लोग हैं, आसानी से बीमार पड़ जाते हैं। तो घर के कुछ चीज़ों से ही अगर हम इसको भगाएंगे, इसके लिए बहुत ज़्यादा पैसे का भी ज़रूरत नहीं होगा और हमारे शरीर में कोई भी बीमारी नहीं होगा। तो अगर आप ये video step by step apply करेंगे, आपको भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके लिए हमें बहुत सारे चीज़ भी नहीं चाहिए, घर में मौजूद चीज़ों से ही हम एक home remedy तैयार करेंगे जिससे हमारे घर से सारे जो छिपकली, कॉकरोच, चींटियाँ या चूहे, मक्खी, मच्छर भाग जाएंगे। पहले मैंने क्या किया किया है, देखिए मैंने एक बर्तन ले लिया है, बर्तन में ले लिया है हाफ लीटर के करीब पानी। ज़रूर मेजरमेंट करके लीजिएगा तो अच्छा होगा। फिर क्या करेंगे, इसके अंदर और कुछ चीज़ हमें डालना होगा। मैंने यहाँ पर ले लिया है डेटॉल, एक चम्मच के करीब डेटॉल इसके अंदर डाल रही हूँ। अच्छे तरीके से डेटॉल डालने के बाद हमें मिलाना होगा। फिर क्या करेंगे, इस मिश्रण के अंदर हम डाल देंगे कपूर। कपूर को मैंने यहाँ पर इस तरह से पाउडर बना कर लिया है। आपके आपके घर में अगर पाउडर नहीं है तो जो कपूर का टेबलेट आता है वो भी दो यूज़ कर सकते हैं। एक चम्मच के करीब कपूर का पाउडर मैंने लिया है। फिर इसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच के करीब नमक। जो नमक हम खाने में यूज़ करते हैं ना, वही वाला नमक। अच्छे तरीके से मिलाने के बाद सारे चीज़ों को इसके अंदर डाल रही हूँ। नींबू मैंने यहाँ पर दो चम्मच के करीब नींबू का रस डाल रही हूँ। आप चाहे तो व्हाइट वाला विनेगर भी यूज़ कर सकते हैं। फिर नींबू का रस देकर मिला लेंगे। फिर इसमें डालेंगे कोलगेट। कोई भी व्हाइट कलर का टूथपेस्ट डाल सकते हैं। ये क्या करते हैं, हमारे घर से सारे छिपकली या जो कॉकरोच वगैरह है, चींटी है ना, उसको हटा देती है। मच्छर मक्खी भी भाग जाता है इस मिश्रण के कारण। कैसे हम यूज़ करेंगे, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल मिश्रण है फ्रेंड। आप चाहे तो इस तरह का जो स्प्रे बोतल है इसमें भी आप डालकर इसको रख सकते हैं। मैं दो तरीके से इसको यूज़ करूँगी। मैं एक स्प्रे बोतल में इस तरह से डाल रही हूँ। देखिए, एक बोतल के करीब आप चाहे तो ये मिश्रण थोड़ा सा ज़्यादा बनाकर एक महीने के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं। अगर आप एक महीने के लिए स्टोर करके रखेंगे ना तो ज़रूर उसमें विनेगर दीजिएगा। विनेगर देने से क्या होगा, ख़राब नहीं होगा। दोनों ही बोतल में हमने इस तरह से रेडी कर लिया है। तो चलिए इसको हम कौन सी जगह पर और कहाँ पर यूज़ करेंगे देख लेते हैं। लोग घर में जब भी पोछा लगाते हैं तो मार्केट से बहुत ही ज़्यादा महंगा चीज़ खरीद कर लेकर आते हैं, उसको पानी में मिला मिलाकर घर में पोछा लगाते हैं। अगर आप इस तरह से घर में एक मिश्रण तैयार करके रखेंगे, फिर जब भी आप घर में पोछा लगाएंगे, एक या दो चम्मच के करीब वो मिश्रण पानी में डालकर अच्छे तरीके से लगाने के बाद उस पानी से अगर घर में पोछा लगाएंगे ना, चींटी मक्खी आपके घर में एकदम नहीं रहेगा, कोई भी बैक्टीरिया नहीं रहेगा, आपके घर से सारी नेगेटिव एनर्जी ख़त्म हो जाएगा, घर का जो फ्लोर है एकदम से शाइन करने लगेगा। बहुत ही useful tips है, ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। आपके अगर छिपकली रहती है वॉल में या कहीं पर भी, उस जगह पर आप इस मिश्रण को इस तरह से स्प्रे करके दीजिएगा तो क्या होगा, इसका जो गंध है ना, गंध के कारण उस दीवार में, वॉल में छिपकली नहीं रह पाएगा। अगर कोई चींटी का बिल है, चींटी बाहर निकल रहा है तो उस जगह पर भी आप ये मिश्रण स्प्रे करके दीजिएगा। कहीं पर होता है लाइट के आसपास ना छिपकली घूमते हैं छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े खाने के लिए। इस तरह से अगर हम लाइट के आसपास थोड़ा सा इस मिश्रण को स्प्रे करके रखेंगे ना, दो तीन दिन तक इसका गंध रहेगा और कोई भी छिपकली कॉकरोच वगैरह नहीं आएगा। तो चलिए अगला टिप्स हम देख लेते हैं। यहाँ पर ले लिया है एक प्लास्टिक का बर्तन। प्लास्टिक के बर्तन के अंदर डाल रही हूँ आटा। मैं यहाँ पर चार चम्मच के करीब गेहूं का आटा डाल रही हूँ। आप आटे के जगह यहाँ पर मैदा, सूजी या चावल का जो आटा है वो भी ले सकते हैं। ज़रूर आप मेजरमेंट का ध्यान रखिएगा तो बढ़िया होगा। चार चम्मच के करीब मैंने आटा ले लिया है। आटे में क्या करेंगे, हार्पिक। मैंने यहाँ पर हार्पिक ले लिया है, थोड़ा सा एक चम्मच के करीब हार्पिक इसके अंदर डाल रही हूँ। देखिए इसके अंदर डाल रही हूँ। फिर इसको क्या करेंगे, हम साइड में रख देंगे। ये जो चीज़ हम तैयार कर रहे हैं ना, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। हमारे घर से चूहे मच्छर एकदम से भाग जाएंगे। कैसे, मैंने यहाँ पर ले लिया है हमलदिस्ता। इसके अंदर मैं क्या करूँगी, कुछ चीज़ इसे हमें कद्दूकस करना होगा। मैंने यहाँ पर ले लिया है एक नैप्थोलिन। आप एक या दो नेफ्थोलिन ले सकते हैं, चाहे तो ज़्यादा करके मिश्रण बना भी सकते हैं। एक नेफ्थोलिन और मैंने ले लिया है दस बड़ा लौंग। लौंग तो हम सभी लोग मसाला में खाते हैं। लौंग का जो गंध है, ये गंध बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। ज़रूर आप यूज़ कीजिएगा ये नुस्खे को, आपसे घर के चूहे, मच्छर, मक्खी एकदम से भाग जाएगा। इस हमल दिस्ता के अंदर नेफ्थोलिन और लौंग को हम डाल देंगे। फिर क्या करेंगे, इसके अंदर और कुछ चीज़ हमें डालना पड़ेगा जिससे हमारा एक स्ट्रॉन्ग home remedy बनकर तैयार हो जाएगा। मैंने यहाँ पर ले लिया है एक चम्मच के करीब अजवाइन। अजवाइन तो हम सभी लोग ही खाते हैं, इसका जो गंध है ना बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है। मच्छर एकदम से तुरंत भाग जाते हैं ये अजवाइन के गंध के कारण। तो इसको हम कैसे यूज़ करेंगे, देखिए एक चम्मच के करीब मैंने ले लिया है, इसके अंदर डाल देंगे। फिर क्या करेंगे, अच्छे तरीके से हमें ना सारे चीज़ों को अच्छे तरीके से कूटना पड़ेगा, कूट कर पाउडर बनाकर लेना पड़ेगा। ये सूखा हुआ पाउडर आप चाहे तो ज़्यादा करके बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी हमारे शाम के टाइम घर में बहुत ज़्यादा मच्छर घूमने लगता है तो उस टाइम आप इसको यूज़ कर पाएंगे। कैसे हम इसको यूज़ कर पाएंगे, देखिए अच्छे तरीके से मैंने इसको बारीक तरीके से पाउडर कर लिए हैं। आप क्या करेंगे, ये तो हमारा रेडी हो गया है। मैंने एक बर्तन ले लिया है, बर्तन में सारे जो मिश्रण है इसको इस तरह से निकाल लेंगे। देख सकते हैं बारीक तरीके से पाउडर हमें करना पड़ेगा। फिर क्या करेंगे, एक चम्मच के करीब ये मिश्रण जो आटे और हार्पिक को हमने रखे थे ना, इसके अंदर हमें डालना पड़ेगा। देखिए एक चम्मच के करीब मैं डाल रही हूँ और बाकी जो एक चम्मच है ना, इसको हम दूसरे तरह से यूज़ करेंगे। कैसे यूज़ करेंगे, मैंने यहाँ पर ले रही हूँ थोड़ा सा कटन। कटन को हम क्या करेंगे, इस तरह से हमें उंगली की मदद से इसको इस तरह से बिछाना होगा। देख सकते हैं इसी तरह से मैंने उंगली की मदद से सारे जो कटन को बिछा लिया है और जो मिश्रण है ना, हम इसको क्या करेंगे, बीच में इस तरह से रख देंगे। फिर क्या करेंगे, जिस तरह से हम बाती बनाते हैं है ना, उस तरह से हम बीच में रखकर इस तरह से कटन को बाती बना लेंगे। हमारा जो बाती है एकदम से रेडी हो गया है। तो इसको हम कैसे यूज़ करेंगे, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हमारा एक चीज़ बनकर रेडी हो गया है। मैंने यहाँ पर ले लिया है एक दिया। इस तरह से कोई भी पुराना दिया आप ले सकते हैं। अगर दिया आपके घर में अवेलेबल नहीं है, कोई भी पुराना स्टील का कटोरी है वो भी ले सकते हैं। थोड़ा सा इसमें हम डाल रही हूँ सरसों का तेल। अच्छे तरीके से डालकर, ज़्यादा मत डालिएगा, थोड़ा सा ही काम हमारा चल जाएगा। इस तरह से डालकर क्या करेंगे, सरसों का तेल सारे दिया में, बत्ती में इस तरह से हम लगा लेंगे। फिर क्या करेंगे, इसके अंदर और एक चीज़ हम ऐड करेंगे, वो है कपूर। कपूर बहुत ही अच्छा माना जाता है हमारे घर के लिए। इसके गंध के कारण सारे मच्छर तुरंत ही भाग जाएगा। जब भी हमारे घर में मच्छर ज़्यादा हो जाए तो हम इस तरह से एक दिया को जलाएंगे। किसी भी टाइम आप जला सकते हैं, शाम को टाइम या किसी भी वक्त। देखिएगा पाँच मिनट में ही आपका जो मच्छर है घर से तुरंत भाग जाएगा, क्योंकि इस जो दिया है ना, दिया के जो ऊपर धुआं उठ रहे हैं ना, उस धुआं में सारे इंग्रेडिएंट जो मिश्रण हमने बीच में डाला है ना, जो लौंग, नैप्थोलिन, कपूर और जो अजवाइन का गंध मिला हुआ है, इसके कारण तुरंत हमारे घर से छिपकली भी है या मच्छर मक्खी है भाग जाता है, क्योंकि ये सब इस गंध को एकदम से बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। ज़रूर ये टिप्स अप्लाई कीजिएगा, कोई भी केमिकल यूज़ करने की ज़रूरत ही नहीं है। घर के कुछ चीज़ों से ही आप मच्छर मक्खी को भगा सकते हैं। इस तरह से जलाकर आपका जो सारा रूम है, रूम पर आप घुमाकर रख दीजिएगा तो जब कुछ देर बाद ये अपना आप ही बुझ जाएगा या आप इसको बुझा देंगे तो फिर इससे क्या होगा, एक धुआं निकलेगा, वो भी बहुत ही अच्छा होता है। पहले भी बोला है कपूर हमारे घर के लिए बहुत ही यूज़फुल माना जाता है, घर के नेगेटिव एनर्जी ख़त्म करती है, घर में अगर कोई भी बदबू है वो भी चला जाएगा। देख सकते हैं इस तरह से बुझाने के बाद दिया में दो तीन मिनट तक इस तरह से धुआं निकलेगा। ये धुआं हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, कोई भी हानिकारक नहीं है इस धुआं में और हमारे शरीर में कोई भी बीमारी पैदा नहीं करेगा। तो ये टिप्स अप्लाई कीजिएगा, फिर मुझे कमेंट करके बताना आप लोगों को ये आइडिया और ये टिप्स कैसा लगा। अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा ज़्यादा करके शेयर करना। तो चलिए अगला जो टिप्स है हम देख लेते हैं। और जो आटा हार्पिक और मिश्रण हमने जो मिलाया हुआ है ना, इसको अंदर क्या करेंगे, मैंने यहाँ पर ले लिया है दो दवाई। कोई भी एक्सपायर दवाई आप ले सकते हैं, जिसका डेट एक्सपायर हो गया है उस दवाई को इस तरह से ले लेंगे। इस दवाई अगर हमारे बीमारियाँ ख़त्म करती है, अगर डेट एक्सपायर हो जाए ना, वो जहर बन जाता है। तो इस तरह से दवाई आप ज़रूर यूज़ कीजिएगा, इस तरह से मत फेंकिएगा। देखिए इस तरह से एक पॉलीथीन के ऊपर रखकर अच्छे तरीके से हमें क्या करना होगा, पाउडर बनाना होगा। इस तरह से मैं पाउडर बना रही हूँ, एकदम से बारीक पाउडर बनाने के बाद क्या करूँगी, ये जो मिश्रण है ना, इस आटे वाला मिश्रण के अंदर हम डाल देंगे। देख सकते हैं यहाँ पर क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी हम ले लेंगे। फिर एक जो इस तरह का जो लाठी है ना, लाठी की मदद से अच्छे तरीके से मिला लेंगे। कोई भी चम्मच यूज़ मत कीजिएगा स्टील का, क्योंकि यहाँ पर हार्पिक दिया हुआ है तो चम्मच काला हो जाएगा। कोई भी प्लास्टिक का चम्मच यूज़ कर सकते हैं। अच्छे तरीके से मिलाने के बाद क्या करेंगे, हाथों के मदद से हमें, हम जिस तरह से आटे को तैयार करते हैं ना रोटी वाला, उसी तरह से हमें तैयार करना होगा। आप सोच सकते हैं हमारा हाथ नुकसान हो जाएगा क्योंकि हार्पिक मिलाया हुआ है। नहीं फ्रेंड, इससे आपका हाथ में कुछ भी इफेक्ट नहीं होगा, क्योंकि जो आटे में हम हार्पिक मिलाया है ना, हार्पिक का रिएक्शन जो है बहुत ही ज़्यादा कम हो जाता है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना होगा, इस काम करने के बाद अच्छे तरीके से हैंड वॉश या साबुन से हाथ को क्लीन करना पड़ेगा। फिर क्या करेंगे, इसी तरह से छोटे-छोटे करके हम बहुत सारे बॉल तैयार कर लेंगे। आप अपने हिसाब से बहुत ज़्यादा या कम जो बॉल है तैयार कर सकते हैं। बॉल रेडी हो गया है। आप क्या करेंगे, एक पॉलीथीन में ऊपर हम ले रहे हैं चाने दाल। देख सकते हैं इतना ज़्यादा चाने दाल हम ले लिया है। आप क्या करेंगे, ये जो बॉल है ना, बॉल को इस तरह से चाने दाल में हम लगा देंगे। मैं यहाँ पर चाने दाल ले, ले रही हूँ, आप चाहे तो मूंगफली भी ले सकते हैं या आप कोई दूसरा दाल भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छे तरीके से सारे दालों को इस जो हमने बॉल बनाकर रखे हैं ना, इसके ऊपर इस तरह से लगा देंगे। इससे एक फ़ायदा होगा, जो चूहे हमारे घर में है ना, वो खाने के लिए अट्रैक्ट हो जाएगा, क्योंकि इसके अंदर जेहेतु चाने दाल है तो ये खाने के लिए ज़रूर जब भी घर पर आएगा, चाने दाल का गंध, इसका जो घ्राण है ना, इसके लिए इसका और खींचा चला आएगा। जब भी ये खाएगा ना, तुरंत ही भाग जाएगा हमारे घर से और बाहर जाकर मर जाएगा। तो कहाँ पर हम यूज़ करेंगे, जिस जगह पर हमारे चूहे देखते हैं, गैस सिलेंडर के पास, यह यहाँ पर देखा जाता है चूहे ना आसानी से बिल बना लेते हैं, घर बना लेते हैं। इसके साइड में अगर हम रख देंगे ना, जब भी चूहा आएगा खाना समझ कर खाएगा, तुरंत ही भाग जाएगा। इसी जगह पर और एक रख देंगे। आपके घर में जिस जिस जगह पर आप चूहे को देखते हैं उस जगह पर इस तरह से रख दीजिएगा, तो चूहे जब भी आएगा खाना समझ कर खाएगा, खाने के बाद ही तुरंत ही भाग जाएगा और भाग कर बाहर जाकर मर जाएगा। तो इस तरह से घर के कुछ चीज़ों से ही हम चूहे को भगा सकते हैं। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं या कोई भी प्राणी है तो उससे आप ये चीज़ दूर रखिएगा, क्योंकि ये बहुत ही प्राणी के शरीर के लिए हानिकारक है। तो ये छोटे-छोटे टिप्स अप्लाई करके आप अपने घर से मच्छर, चूहे, छिपकली या कॉकरोच, चींटियाँ वगैरह भगा सकते हैं। टिप्स अगर यूज़फुल लगे तो ज़रूर एक लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। मेरे चैनल पर अगर नए हो तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना।